इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। S M O L plus paediatric suspension में दो एक्टिव घटक होते हैं, जिनमें से दोनों non steroidal anti inflammatory drugs NSAIDs के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की एक सामान्य श्रेणी से संबंधित होते हैं। यह शरीर के तापमान, बुखार को कम करने और शिशुओं और बच्चों दोनों में दर्द और सूजन, लालिमा और सूजन को कम करने में मदद करता है। अपने बच्चे को S M O L plus paediatric suspension देते समय निर्धारित खुराक, समय और तरीके का पालन करें। इसे एक निश्चित समय पर लें। इसे भोजन से पहले या बाद में दिया जा सकता है, लेकिन भोजन के बाद देने से पेट खराब होने की संभावना को रोका जा सकता है। यदि आपका बच्चा इस दवा को लेने के 30 मिनटों के भीतर उल्टी कर देता है तो बच्चे को पहले शांत होने दें और फिर उसे वही खुराक दें। तेज राहत के लिए अनुशंसित खुराक से अधिक खुराक देने से बचें, क्योंकि इससे आपके बच्चे में अनावश्यक प्रभाव हो सकते हैं। इस दवा को लेने के बाद कुछ बच्चों में मिचली आना, उल्टी, पेट दर्द, सीने में जलन और डायरिया, दस्त जैसे कुछ हल्के साइड इफ़ेक्ट विकसित होते हैं। यदि आपके बच्चे में ये साइड इफ़ेक्ट नज़र आते हैं तो चिंता न करें, क्योंकि ये ज़्यादातर स्थायी नहीं होते हैं और अपने आप ठीक हो जाते हैं। लेकिन यदि ये प्रभाव बने रहते हैं और आपके बच्चे को परेशान करते हैं, इसलिए प्राथमिकता के आधार पर बच्चे के डॉक्टर से परामर्श करें। अपने बच्चे को S M O L plus paediatric suspension देने से पहले अगर आपका बच्चे को किसी भी दवा या प्रोडक्ट से एलर्जी है या हार्ट की कोई समस्या, जन्म दोष, लिवर की बीमारी, किडनी की बीमारी, फेफड़ों की बीमारी या ब्लीडिंग डिसऑर्डर का इतिहास है, तो डॉक्टर को सूचित करें। यह जानकारी खुराक में बदलाव के लिए महत्वपूर्ण है और आपके बच्चे के समग्र इलाज की योजना बनाने में मदद करती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।